Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल जीवन जीने की कला में। दोस्तों, आज के इस एपिसोड को मिस न कीजिए क्योंकि आपके लिए बहुत बेहतरीन जानकारी मिलने वाली है। यानी कि पूरे साल में हर महीने में किस चीज़ को खाना हमारे स्वास्थ्य के लिए बेहद ज़रूरी है और बेहद फ़ायदेमंद है, ये आज के इस एपिसोड के माध्यम से जानेंगे कि 12 महीने आते हैं साल में, कौन से महीने में किस चीज़ का सेवन ज़रूर करना चाहिए अगर स्वस्थ रहना है तो। खाना तो वैसे भी हम लोग खाते हैं, लेकिन इन चीज़ों को सही समय पर खाएं तो बहुत ज़्यादा लाभ हो सकता है जीवन में। तो आज के इस एपिसोड के माध्यम से इसी बारे में जानेंगे, इसलिए पूरा एपिसोड आप सभी अवश्य देखें। सबसे पहले लेते हैं जनवरी का महीना, जनवरी से फरवरी आने तक, यानी कि माघ बोलते हैं इसे हिंदी महीने में। इस महीने में घी, नए अन्न, गोंद के लड्डू का सेवन ज़रूर करना चाहिए अगर आपको स्वस्थ रहना है तो। इसके बाद आता है माघ के बाद फाल्गुन, जिसे फरवरी से मार्च तक जाना जाता है। इस महीने में गुड़ का इस्तेमाल करें। जी हाँ, सुबह के समय योग एवं स्नान का नियम बना लें, यानी कि सुबह सुबह इस समय आपको जग जाना चाहिए, योग करना चाहिए, स्नान करना चाहिए और पूरे महीने गुड़ का सेवन ज़रूर करना चाहिए इस आ, महीने में, ताकि आप पूरे जीवन स्वस्थ रह सकें। इसके बाद आता है चैत्र, यानी कि चैत का महीना, और ये मार्च से अप्रैल के बीच रहता है। इस महीने में गुड़ और नीम की कोमल पत्तियों का सेवन जरूर करना चाहिए। जी हाँ, नीम की बिल्कुल कोमल जो पत्तियां होती हैं, नई निकली हुई होती हैं कपोल, उसको खाना है और गुड़ खाना है। आप पूरे जीवन स्वस्थ रहेंगे, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचने में मदद मिलेगी। इन उपायों को करने में हमारा कुछ पैसा भी ज़्यादा खर्च नहीं होता है और स्वास्थ्य लाभ गजब का मिलता है। नंबर चार, वैशाख। जी हाँ, चैत के बाद आता है वैशाख, जो कि अप्रैल से मई तक रहता है। इस महीने में बेल का सेवन बहुत लाभदायक होता है, तो बेल का सेवन करें। इसके बाद आएगा ज्येष्ठ, जो कि मई से जून तक रहेगा। इस महीने में बहुत अधिक गर्मी होती है, इसलिए लस्सी पिएं, छाछ पिएं। दोपहर में सोना थोड़ा बहुत कर सकते हैं, यानी कि दोपहर की थोड़ी बहुत नींद पूरी कर लीजिए, एक से डेढ़ घंटे या हार्डली दो घंटे तक सो लीजिए। इसके बाद महीना आएगा आषाढ़ का, जो कि जून से जुलाई तक चलेगा। इस महीने में आम, सत्तू, ठंडे पदार्थ, ककड़ी, पलवल, इन सभी का सेवन जरूर करना चाहिए। इसके बाद महीना आएगा श्रावण, जो कि जुलाई से अगस्त तक चलेगा। श्रावण महीने में हरड़, खिचड़ी, दही का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए अगर आपको स्वस्थ रहना है तो। इसके बाद आएगा भाद्रपद, जिसे भादो भी कहते हैं, अगस्त से सितंबर तक रहेगा। इस महीने में चिता औषधि एवं तिल का सेवन जरूर करना चाहिए।
इसके बाद आएगा आश्विन, जो कि सितंबर से अक्टूबर तक रहेगा। इस महीने में गुड़, दूध, घी का सेवन करना काफ़ी लाभदायक होता है। इसके बाद महीना आएगा कार्तिक का, अक्टूबर नवंबर तक ये रहता है। अक्टूबर से नवंबर के बीच में कार्तिक महीना रहता है। इस महीने में गर्म दूध, गुड़ और मूली का सेवन करना चाहिए स्वस्थ रहने के लिए। इसके बाद महीना आएगा पौष का, जी हाँ, दिसंबर से जनवरी का। इस ऋतु में दूध, खोया, गुड़, घी, आंवला का सेवन करना काफ़ी लाभदायक होता है। सेहत बनाने के लिए सबसे अच्छा महीना है ये। इसके बाद पौष ही रहेगा दिसंबर से जनवरी तक। इस महीने में दूध, गोंद के लड्डू का सेवन करना काफ़ी लाभदायक रहता है। तो आप दिसंबर से जनवरी के बीच अपने स्वास्थ्य का बेहतर ढंग से ख्याल रख सकते हैं और अपनी बॉडी को सही बनाना चाहते हैं तो ये महीना सबसे अच्छा होता है। 12 महीने हमने आपको बताए कि किन चीज़ों का सेवन करेंगे तो लाभ प्राप्त होता है। जी हाँ, इसके लिए ये बेहतरीन उपाय हैं। इस एपिसोड को आप अपने पास रख सकते हैं या किसी कागज़ पर लिख करके रख सकते हैं और उस महीने में उन चीज़ों का सेवन बढ़ा दें जो कि हमने आपको बताया है। स्वस्थ रहने के लिए बेहतरीन नियम हैं ये, क्योंकि उस मौसम में खास लाभ देती हैं ये औषधियाँ जो कि हमने आपको बताया है। उन महीने में इनका इस्तेमाल ज़रूर करें। ये आज की जानकारी रही। आपके मन में कुछ सवाल अगर हैं, कोई स्वास्थ्य संबंधी समस्या है तो लिख भेजें, हम उन टॉपिक्स पर आने वाले दिनों में आपके लिए वीडियो ज़रूर बनाएंगे। साथ ही साथ वीडियो को अंत तक देखा आप सभी ने, हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ये बात हमें बहुत अच्छी लगती है। खुशी होती है आप सभी जब कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं, शेयर करते हैं तो कि हम सही वीडियो आप सभी के लिए बना रहे हैं, हमें भी इंस्पिरेशन मिलती है। तो इसीलिए वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर किया कीजिए। हो सकता है बहुत सारे लोगों को इससे लाभ प्राप्त हो जाए। आपका एक लाइक, शेयर एंड कमेंट मात्र कुछ सेकंड लगेगा करने में, लेकिन बहुत सारे लोगों को अच्छी जानकारी मिल सकती है इस माध्यम से। और अगर आप video like, share and comment नहीं करते हैं तो बहुत सारे लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुँच नहीं पाती है। तो आप जरिया हैं, आप माध्यम हैं और आपका मात्र कुछ सेकंड लगना है। इसीलिए वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें ताकि सभी लोगों को इसका लाभ मिल सके। इसके साथ ही अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि ऐसी अन्य नई जानकारी जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिल जाए। मिलते हैं अब आप सभी से एक नई जानकारी के साथ नए एपिसोड में। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।